सभी शिक्षक साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आज ही मैंने समय सारणी के ऊपर एक वीडियो डाली और शासन ने आज ही जो है समय सारणी को संशोधित करके एक नई समय सारणी प्रस्तुत कर दिया। दोस्तों, कक्षा एक से लेकर पाँच तक अर्थात प्राथमिक विद्यालयों के लिए शासन ने जारी किया है एक नई एवं संशोधित समय सारणी। अब विद्यालय इसी संशोधित समय सारणी के अनुसार चलेंगे। जो टाइम टेबल दिया गया है, समय सारणी दी गई है कक्षा एक से पाँच के लिए, उसी के अनुसार हमें कक्षाएँ आयोजित करना है। तो आइए दोस्तों, हम आपको दिखाते हैं कि क्या समय सारणी है, शासन ने क्या संशोधन किया है और किस तरह से जो है हमें अपने विद्यालयों की समय सारणी इसके अनुसार बनाना है और कैसे हम अपने विद्यालयों में समय सारणी इसके अनुसार फॉलो कराएँ। दोस्तों, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कक्षा एक और दो, कक्षा एक और दो के लिए एक ही शिक्षक कार्य करेंगे, ठीक है, और पूरे वर्ष भर ये समय सारणी है। टाइम विभाजन देख पा रहे हैं आप, आठ बजे से आठ पंद्रह तक प्रार्थना सभा, योग, छात्र उपस्थिति गणना, आठ पंद्रह से आठ पचपन, आठ पचपन से नौ पैंतीस, नौ पैंतीस से दस पंद्रह तक, ये तीन कालांश हिंदी के हैं जो पूरे सप्ताह भर चलेंगे कक्षा एक में, ठीक है। फिर उसके बाद मध्याह्न भोजन आ जाता है दस पंद्रह से दस पैंतालीस तक मध्याह्न भोजन है। उसके बाद फिर जो है दस पैंतालीस से ग्यारह पच्चीस, ग्यारह पच्चीस से बारह पाँच और बारह पाँच से बारह पैंतालीस तक ये तीन कालांश गणित के हैं जो कि आपके आधारशिला क्रियान्वयन संदर्शिका के अनुसार तीन कालांश की जो योजनाएँ दी गई हैं उसके अनुसार ये कक्षा एक की कक्षाएँ चलेंगी। कक्षा एक और दो दोनों के लिए है ये। फिर बारह पैंतालीस से एक बीस तक सह पाठ्यक्रम छात्र कौशल विकास, खेल, चित्रकला, नाटक, संगीत है। उसके बाद एक बीस से दो बजे तक अंग्रेजी, फिर पुस्तकालय, फिर अंग्रेजी, फिर पुस्तकालय, फिर अंग्रेजी, फिर पुस्तकालय। इस तरह से ये कक्षा एक और दो की जो है संशोधित समय सारणी है। पहले शुरू में जो है छात्र उपस्थित गणना ये दूसरे पीरियड में रखा गया था और आखिरी पीरियड में भी जो है कुछ आपको कॉपी चेकिंग करने का समय दिया गया था, लेकिन अब उसको हटा करके इसमें संशोधन कर दिया गया है। ध्यान रहे दोस्तों, कक्षा एक और दो की कक्षाएँ एक साथ संचालित होंगी और एक ही शिक्षक जो विद्यालय का सबसे योग्य शिक्षक होगा वही कक्षा एक और दो की कक्षाएँ संचालित करेगा। फिर उसके बाद आता है कक्षा तीन। कक्षा तीन में दो शिक्षक रहेंगे और दो शिक्षक की समय सारणी है यहाँ पर और वही टाइम टाइमिंग सब वही है, आठ बजे से आठ पंद्रह तक प्रार्थना सभा, योग, छात्र उपस्थित गणना। फिर कक्षा तीन में हिंदी के लिए दो कालांश दिए गए हैं, आठ पंद्रह से आठ पचपन और आठ पचपन से नौ पैंतीस। हिंदी के लिए दो कालांश पूरे सप्ताह भर चलेंगे। उसके बाद फिर गणित के भी दो कालांश हैं, लेकिन एक कालांश गणित का मध्याह्न भोजन के पहले है और एक कालांश गणित का मध्याह्न भोजन के बाद है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, नौ पैंतीस से दस पंद्रह गणित रहेगा।
दस पंद्रह से दस पैंतालीस मध्यान्ह भोजन है और दस पैंतालीस से ग्यारह पच्चीस तक गणित रहेगा। अर्थात कक्षा तीन में भी गणित के दो कालांश हैं और हिंदी के दो कालांश हैं। दोस्तों, आप सभी को मालूम है कि प्रेरणा लक्ष्य जो है वो हिंदी और गणित पर आधारित है, इसलिए इनके लिए ज़्यादा समय दिया गया है। फिर आगे बढ़ते हैं, फिर ग्यारह पच्चीस से बारह पाँच तक अंग्रेजी अंग्रेजी, संस्कृत अंग्रेजी संस्कृत, अंग्रेजी, यानी इस तरह हमारे पास जो है आप देख पा रहे हैं यहाँ अंग्रेजी के चार दो छः कालांश दिए गए हैं और संस्कृत के सिर्फ जो है दो ही कालांश हैं। फिर बारह पाँच से बारह पैंतालीस तक पूरे सप्ताह भर पुस्तकालय में बच्चे अध्ययन करेंगे। बारह पैंतालीस से एक बीस तक सह पाठ्यक्रम छात्र कौशल विकास, खेल, चित्रकला, नाटक, संगीत और एक बीस से दो बजे बीस तक जो एक बजे से दो बजे, एक बीस से दो, दो बजे तक ईवीएस चलेगा और आखिरी में दो जो है आपका शुक्रवार और शनिवार को इस पीरियड में अंग्रेजी चलेगा। तो ये तो कक्षा तीन की समय सारणी रही। फिर आइए दोस्तों अब दिखाते हैं कक्षा चार की समय सारणी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये कक्षा चार की समय सारणी है। आठ से आठ पंद्रह प्रार्थना, योग, छात्र उपस्थित गणना और आठ पंद्रह से आठ पचपन तक हिंदी का क्लास रहेगा। नौ पैंतीस से आठ पचपन से नौ पैंतीस दो पीरियड दिए गए हैं। ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ पर कक्षा चार में भी हिंदी के दो कालांश दिए गए हैं, आठ पंद्रह से आठ पचपन और आठ पचपन से नौ पैंतीस, यानी हिंदी के दो कालांश रहेंगे। ठीक है, इस तरह गणित के भी दो कालांश हैं। एक कालांश जो है आपका मध्याह्न भोजन के पहले है और एक मध्याह्न भोजन के बाद है। नौ पैंतीस से दस पंद्रह गणित रहेगा, दस पंद्रह से दस पैंतालीस मध्याह्न भोजन है, फिर दस पैंतालीस से ग्यारह पच्चीस तक आपका गणित रहेगा। उसके बाद ग्यारह पच्चीस से बारह पाँच तक पूरे सप्ताह भर पुस्तकालय है और बारह पाँच से बारह पैंतालीस अंग्रेजी अंग्रेजी, ईवीएस, संस्कृत, अंग्रेजी और बारह पैंतालीस से एक बीस तक सह पाठ्यक्रम छात्र कौशल विकास, खेल, चित्रकला, नाटक और संगीत है और एक बीस से दो बजे तक जो है अंग्रेजी अंग्रेजी, ईवीएस ईवीएस, संस्कृत संस्कृत, यानी ईवीएस के कुल चार पीरियड दिए गए हैं और संस्कृत के तीन दिए गए हैं तथा अंग्रेजी के जो है कुल पाँच पीरियड दिए गए हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये कक्षा चार की जो है समय सारणी रही है। इसी के अनुसार जो है आपको कक्षाएँ आयोजित करनी होंगी। हिंदी और गणित पर ज़्यादा फोकस करना है। हिंदी के लिए दो कालांश और गणित के लिए दो कालांश दिए गए हैं पूरे सप्ताह भर जो कि चलने हैं। फिर ठीक इसी प्रकार से आइए हम आपको दिखाते हैं कक्षा पाँच के लिए। कक्षा पाँच का भी बिल्कुल ऐसा ही बना हुआ है। आठ से आठ पंद्रह प्रार्थना सभा, योग, छात्र उपस्थित गणना, आठ पंद्रह से आठ पचपन और आठ पचपन से नौ पैंतीस, यानी कक्षा पाँच में भी हिंदी के लिए दो कालांश दिए गए हैं और उसके बाद गणित के लिए भी दो कालांश हैं। एक कालांश आपका मध्याह्न भोजन के पहले और एक कालांश आपका मध्याह्न भोजन के बाद, यानी नौ पैंतीस से दस पंद्रह गणित रहेगा, दस दस पंद्रह से दस पैंतालीस मध्यान्ह भोजन है, फिर दस पैंतालीस से ग्यारह पच्चीस गणित है, उसके बाद ग्यारह पच्चीस से बारह पाँच तक आपका पूरा पुस्तकालय, बीच में एक दिन संस्कृत रखा गया है, और बारह पाँच से बारह पैंतालीस तक अंग्रेजी, अंग्रेजी, ईवीएस, ईवीएस, संस्कृत और अंग्रेजी, और बारह पैंतालीस से एक बीस, यहाँ एक पच्चीस लिख गया है दोस्तों, इसको आप ध्यान दीजिएगा, ये बारह पैंतालीस से एक बीस है, यहाँ रहेगा सह पाठ्यक्रम छात्र कौशल विकास, खेल, चित्रकला, नाटक और संगीत, और एक बीस से लेकर के दो बजे तक जो है अंग्रेजी, अंग्रेजी, ईवीएस, ईवीएस, संस्कृत, संस्कृत। तो इस तरह से ये कक्षा पाँच तक की समय सारणी दोस्तों मैं आपके पास लेकर आया हूँ। ये संशोधित समय सारणी जो है शासन द्वारा जारी की गई है, इसी के अनुसार जो है कक्षाएं आयोजित होंगी। इसको आप प्रिंट करा लीजिएगा और प्रिंट करा करके आप इसे अपनी कक्षाओं में चस्पा कर लीजिएगा, ताकि आपको अलग से समय सारणी बनाने की आवश्यकता ना पड़े। ठीक है दोस्तों, तो ये कक्षा वाइज समय सारणी बनी हुई है, इसी के अनुसार आप चाहें तो मिश्रित समय सारणी भी बना सकते हैं, लेकिन जो है क्लासेस वही रहेंगी, कक्षाएं वही रहेंगी, तो अलग-अलग कक्षाओं को हिसाब से आप यहाँ पर आपको टीचर आवंटित कर देना है। इतना ध्यान देना है कि कक्षा एक और दो में सिर्फ एक टीचर रहेगा और कक्षा तीन में दो शिक्षक रहेंगे जो स्थायी तौर पर रहेंगे। कक्षा एक, दो, तीन की जो कक्षाएं हैं वो रोटेट नहीं की जाएंगी, इस बात पर आपको जो है ध्यान देना है। कक्षा एक और दो की जो हिंदी, हिंदी और गणित की जो कक्षाएं हैं उन्हें रोटेट करने की जरूरत नहीं है, उसमें एक ही शिक्षक कार्य करेगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इसके पीडीएफ की लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।